तो ये गाज़ा में बैक टुए न्यू वीडियो ना रस प्लेश उपर और भाई पंच पड़ा है पंच पड़ा नहीं है वे कसके पड़ा है ये वन आफ ऐसे पंच है ना कि इंसान चाहता एक ना एक बार 100-200 चैप्टर में लगता ही रहे कुछ ऐसे लोग उतने इनको तुम चाहते हो कि भाई ये आदमी बस बाहर निकलते ही मार खाजाए सैटन उन्हीं लोगों में से आए और इसके मार खाने पर जितनी खुशी वन पीस कम्यूटी की हुई है ना उतनी खुशी मतलब उतना ही दुखता भुगा था जब डंबल ड हो यार मैंने पैनल देखा और आए वस लाइक मजा हो गया यही देखना था इस पूरे दो हफ्ते के बाद कर तुम लोग को जानने से क्या क्या चीज हो इस चैप्टर में कुछ इंट्रेस्टिंग प्लॉट्स में है जो कि बहुत मजा आया मेरे को पढ़े के डाउन दे चै तो इसलिए वीडियो थोड़ा रेकॉर्ड करने में लेट हो गया है अभी मैं थोड़ा ठीक फील कर रहा हूं सो नौब यार विश्टिंग अनी मोर टाइम लेट्स रोल दा इंट्रो एक चूहे को केक लेंग लेकर रहा है क्योंकि चूहे ने चुईया से शादी कर ली है wholesome shit वैसे cover page में तुछ खास interesting नहीं दिख रहा होगा लेकिन मैंने बस notice किया कि ओपर वो एक माला लटकी हुई है जो कि Ace के माला जैसी लग रही है I don't know पर मेरे को वैसा ही लगा तुम लोगों को लग रहा है किया वो Ace का ही माला है लोग comment सो बता फिर chapter start होता है पहरी line से एक punch full of feelings जहां पर कुमा ने खीची लिया है मतब तानी लिया है मारने ही वाला कस्क खीच के खेर उसके बाद एक flashback देखने को मिलता है जहां पर कुमा भी बच्चा होता है और Saturn उसको बोला था कि तू वही Bukhania tribe का londa है और तेरे पास सिर्फ दो ही option है या तो तू slave की तरह जियेगा या तो तू यहीं पर मर जा हम देखते है कुमा का बाप भी उसका बैठा हुआ वह वहां पर रो रहा है क्योंकि उसकी मौ मर गई है लेकिन I think कुमा का बाप खुश है कि वो और better place पर है तूम लोग को नहीं आतो तो मैंने तूम लोग को बताया था कि उसकी मम्य के साथ क्या क्या हुआ था विच वास जैसे speculation बट I can't ignore कि यह सारे चीज़े होई थी लेकिन ने उसका कुछ कर ही दिया था क्योंकि यार obviously वो एक औरत थी कि उससे वो लोग क्या ही काम करवाते है वे जीनी का भी flashback दिखता है जहां पर वो sorry बोल रही होती है मतलब जब बच्ची जी तब वो रो रही होती है और एक transponder snail के तूर उसका call आता है कि अब वो मरने वाली है मतलब मरने से जज़ेस्ट पहले वाला है वो बोलता कि आखिर कुमा इस समय जिन्दा कैसे है मैंने backup plan activate कर दिया था जिस दिन revolutionary army उसको चुरा कर लेगे गए थे तो फिर आखिर ये बंदा जिन्दा कैसे है जब मैंने उसका self-destruct mode trigger कर दिया था और ये चीज़ सुनके तो इवन वेगा पंग भी चौक जाता है लेगन चौक ने अफिर सेल रिश्टक करने से क्या ही होगा सैटन तेरे उपर तो मुका खिच चुका है अगले पैनल में हम देखते है कि कुमा ने पंच और अब दाब के मारने वाला है उसने बुशुशु को हाकी भी अक्टिवेट कर ली और ऐसा वैसा लग भी ने रहा पैनल में देखके बहुत ही डार्क लग रहा है भाई उसका हाकी का पुरा कोटिंग ये पंच भाई लगने वाला है बहुत जोर से लगने वाला और वही होता भी अगले पैनल पे इतने जोर से सीधे उसके ठोपड़े में घुसा देता है वो मुक का मज़ा आ गया भाई फीलिंग है ये ये देख रहू हूँ ये ये फीलिंग है जोड से लगा भाई पंच और जस्ट नेक्स पैल में हम देखते है सैठन की अभी एक खुली हुई है और वो देखके बहुत यानॉइड लग रहा है क्योंकि भाई इतने भी नीचे जाता क्यों आओ कुमा लग तो गया है ना तुझे लगा ना भाई अच्छे से पढ़ गई सारी बेज़दी तो हो गई अब एक बार लग तो गया ही है पंच भाई इतने जोड से लगा से लगा सैटन को कि उसने मूझ से खून फिक दिया है और उसके पाद अगले पेज के पहले पैनल पर हम देख सकते हैं कि यहाँ पर कुमा एकदम आवा में उड़ते हुए उसको पंच किया था वो बहुत अच्छा लुक लग रहा है मुझे कुमा का ओवराल और सैटन यहाँ पर दूर छटकता हुआ जा रहा है और सिर्फ दूर जा नहीं रहा है भाई उसने दो तीन वेगा पंग की बिल्डिंगे गिरा दी है इसके बाद भी वो नहीं रुक रहा है औ क्योंकि बुका निया ट्राइव का अगर पंच लगा ना तो वाई कसके ही लगेगा हाफ जायंट है भाई वो और यह वन आफ ऐसा मोमेंट है ना अगर तुम नहीं भी रिलेट कर पा रहे हो किसी वैसे बाइद अगर तुम यह वीडियो देख रहा है तो तुम रिलेट कर ह कि रहे होगे बर लेट मी रिमाइंड यू जब लूफी ने सेलेश्चियल ड्राइगन को एक पर पंच किया था वह वाला पंच सच बता रहो इतना सैटिस्फाइंग है कि काईडो को जो पढ़ा था ना वो भी मतलब उस लेवल की फीलिंग ने देता जो उस समय मतलब जिस तरह से उसको टोई अनिमेशन ने दिखाया था यार खीच के मारा था लूफी ने और इस समय सेम वही काम उमा ने यहां पर किया है बे मैं सच बता रहा हूं मैंने तो खेर मांगा भी 2020 में पढ़ना इस्टार्ट किया था पर जो लोग इसको आई थिंक दोजर पांच से से पढ़ रहे होंगे ना उनके लिए तो यार भाई imagine करो भाई वह इस समय बाप बन चुके होंगे वह अपने बच्चों के और वह इसको पढ़के कितनी खुशी मना रहे होंगे पड़ा बैंच यही चाहिए था यही चाहिए बैंचो यही चाहिए कुछ जादे खुश हो रहा हूँ मैं यही चाहिए ओ भाई यह देखके यह तब है ठीक हो गई थी मेरी के इसके बाद हमें marines दिखते है marines का reaction होता क्या हो रहा है भाई kuma के साथ क्या हो रहा है kuma ने क्या किया और उसके बाद सारे marines के गांट फट गई है कि बाई kuma ने एक क्या कहते है one of the five elder को पंच मार दिया है मतलब he literally attacked the greatest power to ever exist in one piece और लोग भी सेम यही चिला रहे है कि इतना उचा होने के बाद भी अगर कोई slave तुमको पंच मार के गया है न यह चीज एकदम unbelievable है गर सेटन को पंच करते ही सारे के सारे histroids वापिस से मतलब move करने लगते हैं वो सभी के सभी वापिस से क्योंकि सेटन के होने की वैसे वो सभी लोग एक ही जगे पर रुख गये थे एकदम statue बन गये थे और सभी के सभी लोग अब सीधे boni की तरफ दोड़ते है क्योंकि उन का control उनके हाथ से छूड़ किया जब कुमा के पास खुद का दिमाग ही ने बचाए अपर वेगापंग अपने मन में सोचता है कि उसने कोई simple सा self-destruct नहीं install किया था कुमा के body के अंदर क्योंकि वेगापंग कभी इस चीज के बारे में सोच भी नहीं सकता था कि वो कुमा को एक bomb बना दे because obviously अगर ऐसा कुछ भी किया वेगापंग ने तो ये celestial dragons या फिर जो five elders है ये लोग इसको कभी भी अपने लिए इस्तेबाल कर सकते हैं और कुमा को destruct कर सकते हैं और इसलिए उसने एक different तरह का fail safe mechanism install किया था ना कि just एक bomb type का self-destruction जिसको फिर Saturn ने खुद ही activate कर द किया होगा कि जब भी boni किसी danger में हो तो आके कुमा उसको बचा ले बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है वेगापंग ने उसको इस तरह से program किया था कि जब भी Saturn इस button को activate करेगा तो basically कुमा की जो body है वो ठीक उसी moment पे shutdown होके खतम हो जाएगी मतलब बात बहुत simple सी है कि कुमा के पास अभी खुद का persona है ही ने वो उसके अंदर दिमागी नहीं कि वो क्या था और क्या है मतलब उसका सारा sense खतम हो रखा है उसके उपर से Saturn ने वो button दबा के कुमा की body को पूरी तरह से function करवाना बंद कर दिया है तो इसाब से कुमा कुछ भी नहीं बलकि बस एक बीना battery का लौना होना चाहिए था जो कि ना कोई order ले सकता है और ना ही अपने हिसाब से सोच सकता है इसका मतलब यह कि boni की presence को महसूस करना तो दूर वो यहां तक आ भी नहीं सकता तो सवाल यह ही है कि यहां पर आखिर यह साइबॉर्ग मूव कैसे कर रहा है इसके बाद वेगापं इसके बारे में वीडियो के एंड में बात करेंगे अभी खैर अगले पैल में हम देखते है कि कुमा ने बेटी को अपने गोद में उठा लिया है बहुत ही होलसम मॉमेंट है बहुत अच्छा लग रहा है और यहां पर अब किजारू भी उट चुका और बोला कि अब तो पात रखके है ऐसे बोलती है कि थैंक्यू डैडी फॉर एवरिटिंग जो भी आपने मेरे लिए किया मैंने आपकी सारी यादे देखी और ममी सच में बहुत ही गजब की और आपने मेले बहुत सारे लेटरस लिखे और उसके लिए बहुत बहुत थैंक्यू मुझे बहुत जादे अच्छा लगा कि इसारे चीज़े बोनी अपने बाप को बोल रही होती है बोनी का ट्रांस्फोर्मेशन भी खतम हो गया वह आप इससे बच्ची बन चुकी है और वो सीधे सीधे कुमा को बोलती है कि मुझे कोई फरक नहीं पड़ता कि लोग आपको क्या बोलते है और आप मेरे लिए इस पूरे दुनिया में सबसे अमेजिंग आद्मी हो और मैं ये चीज़ कभी ने भूलूंगी और ये चीज़ कभी नहीं बूलओंगी और ये ये खुशी बस बहुत ही शॉट लिफड होती है क्योंकि तुरंत अगले ही सेकंड हमें ब्लैक लाइक एडवांस वर्जिन आफ हाऊ शुकू हाकी या फिर एनी अधर काइंड आपकी I don't exactly know पर यही है कि सैटन वापस आ रहा है सैटन याने कि यह मकड़ा यहां पर वापस उटके खड़ा हो जाता है और हम देखते हैं कि उसका एक हाथ पूरी तरह से खतम हो गया है सच में कुमा ने बहुत दोर से मारा है वे सैटन का टूटाया बड़ी बात है यहां पर क्याने आपर बुडवा उटते ही बोलता है कि वेगा पंक मैं अभी भी तेरे से एक्स्प्लिनेशन एक्सपेट कर रहा हूँ आखिर यह सब हुआ कैसे इस पर वेगा पंक बोलता है कि कोई बात नहीं मेरे उपर ही सारा ब्लेम डाल दे क्योंकि एनिवेज मैंने ही गलत फेल सेफ उसके अंदर डाला था लेकिन अगर तू एक एरोमेंटिक परसन है एरोमेंटिक का मतलब एक ऐसा आदमी जो कि रोमेंस नहीं फील कर सकता एंड समाव LGBTQ लोगों में एक यह कैटिग्री भी है एरोमेंटिक एसेक्शुल मैं मा चुद है मत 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 को जो उसको जागे तो अगर तू एक एरोमेंटिक आदमी है तो भाई मैं तुझे सीसीते बता देता हूँ कि इसे पावर ओफ लव भी कह सकते हैं जिस पर सेटन बोलता कि हाँ तुम लोग साले नीची जात वाले क्या ही समझोगे दिमागी कहा होता तुम्हारे अंदर तुम लोग तो भाई अब बहुत जीलिये और आज के दिन तुम्हारे लिए फाइनल टाटा भाई भाई है और हम देखते हैं कि सैटन का हाथ वापस से रीजनरेट होने लग रहा है सेम वे जैसे हम लूफी को बार-बार हील होते हुए देखते हैं और वाज इट फूटन्ट एक्स्प्लेंड कि आकि लूफी इतने जल्द जल्दी खुद को कैसे रीकवर कर सकता है बस बात ऐसी है कि सैटन का कोई स्पेशल टाइप का डेविल फूट होगा और काईट उफ मैं देख भी सकता हूँ उसके जो क्लाउट से ब्लैक कलर के आई थिंक वो उससे मर जोगे उसे हील करने की कोशिश कर रहे है जो कुछ भी अगले पहल में हम देखते हैं कि सैटन यहाँ पर कुमा के पीछे वार करने वाला उसके पीट पे कितना हरामी आदमी है भाई वाइट बीर्ड मर गया लेकिन उसके पीट पे एक भी निशान नहीं थे और इस चूतिया यह पीट पे वार करने के बारे में सोच रहा है वे कितना हरामी आदमी है भाई यह ही होता है यह यह रियालिटी महें चो दिन सेलेस्टियल रैगन्स की एक अधमरा आदमी है भाई उसके अंदर खुद का दिमाग नहीं है उसके अंदर फाइट करने के वि उठा हुआ है वो सीसी तो बोलता मैं नहीं तेरे को करने दूंगा भाई तेरे से जाटू मकडे ने बोनी को बहुत परिशान कर लिया है आज नहीं हो रहा तेरे से वह उसे बहुत सोर्स एक डियावल जम से किक मारता है और और यहां पर सेफ है और यहां पर फ्रांकी भी बीम फायर भी करता है और वो सेटन के बॉड़ी के आर पार भी हो जाती है मतलब छेद गर के निगल गई है उसकी बीम लेकिन तब ही किजारू फ्रांकी के पीछे आ जाता है और कहता है आज देखते हैं कितने बड़े हो गए हो और किजारू उसके उपर अपने बीम से उपर वाले लैब में किजारू भी यहां पर उठ गया और वो जाके सीधे सेटन के बगल में खड़ा और बोलता है कि अब जब कुमा यहां पर आ गया है तो आपको नहीं लगता कि कुछ जादी प्लियर्स की साइलेंड पर आ गये हैं इस पर सेटन बोलता है कि शायद अब किस बात का जस्टिस और ड्यूटी है भे इसका यह सैड फील कर रहा कि यह लोग मरेंगे लेकि फिर भी अपने दोस्तों को बचाने के लिए कुछ भी नहीं कर रहा जिनके साथ यह नाचा गया दारूप या उनको यह बचाने के लिए नहीं जा रहा है यहां पर हम फाइनल किस बात की जस्टिस कैसे बोल भी कैसे रहे यह लोग और यहां पर सैटन हम सभी को यानि की रीडर्स को आखों से घूरते हुए बोलता है कि एक ट्रेटर जिसने दुनिया के सारे सीक्रेट जान लिये एक ऐसा ट्राइब का बच्चा जिसे यहां पर जिन्दा नहीं होना च और लास्ट लाइन दा फोर्स अफ जस्टिस लूम के साथ चैप्टर नंबर ग्यारो सोचार खतम और अगले हपते कोई भी ब्रेक नहीं है ताट सबसे पहली बात कि आखिर कुमा के अंदर इसी कौन सी स्पेशल चीज है जो कि बुकनियर लोगों में मिलती है तो इसके पी पूरा पूरा जो अपना स्माइनल कॉर्ड नीचे तक आता है वो एक तरह से सेपरेट पार्ट ऑफ माइंड की तरह काम करता है बट उसके बहुत ही लिमिटेड फंक्शन होते हैं यहां पर बुकनियर ट्राइफ हो सकता बारोजिकली थोड़ी डिफरेंट हो अब यहां पर इसलिए कुमा जो कुछ भी फेल कर रा था उस समय पे वो सीधे सीधे बुनी चे पास आ गया अब बुनी के पास कैसे हो रहीए है इसकीं नहीं और यह ही नहीं नहीं है वह ने अल्लट यह देक है अगर तो में थ्रिलर बाग आक या तो वह पर जो जॉँबी वारत थी योक तो मैंने अभी अभी सिंडरी का पूरा पेज देगा उसका नाम सिंडरी था तो वहाँ पर भी रॉबिन और चौपर ने चीज कनफर्म की थी कि उसकी जो विल है वो अभी भी उसके बॉड़ी में अलाइव है वो मर चुकी है तो इसलिए कुमा की भी जो विल थी कि वो अपने बेटी को प्रोटेट करना चाहता है वो विल उसके अंदर जिंदा है and that is how it is all interconnected we can't explain it क्योंकि वेगा पंग भी इस चीज को नहीं अच्छे से explain कर पा रहा है let us just don't find logic in this इसको just let's keep it as father and daughter love it is a very pure thing right now coming to the second part of the question क्या कि Blackbeard का क्या हो और बड़े से रोबोट का क्या हुआ यहां पर जो बड़े सा रोबोट है वो एक्टिवेट तो हुआ है but is it going to function अभी तुरंत I am not sure sure अभी उसका क्या होगा मुझे नहीं पता वो यहां पर दिखा नहीं रहा है जहां तक मेरे को लगता वो इनलों का final wild card हो सकता है कि जब कुछ भी काम नहीं आएगा तो वो रोबोट ही इनको protect कर सकता है बात रही Blackbeard की क्योंकि यहां पर रोबोट का और कोई मेरे को point लग भी नहीं रहा वो यहां पर और कुछ कर भी नहीं पाएगा क्योंकि ultimately Luffy and crew will escape with their ship only कोई रोबोट उन्हें उडा के नहीं लेके जा रहा है but I think final moments में वो रोबोट उनको Satan वगारे से protect कर सकता है या फिर at very least Buster Call से protect कर सकता है बात रही Blackbeard की तो Blackbeard mean fight में नहीं आता हम सबको पता है वो last में आता है और दीरे से अपना काम निकाल के चला जाता है सबसे पहली चीज़ कि उसको अलड़ी पता कि Eggad Island एक stronghold है government का तो वहाँ पर वो सीधे सीधे नहीं आएगा he is there with some kind of plan जहाँ पर वो यही assume कर रहा है कि इन सारे fight के बाद जो भी remains बचे होंगे वो उसको ले लेगा जहाँ पर मुझे सबसे पॉसिबिल्टी लगती है Seraphim की उसने अलड़ी उनके power and abilities को देख रखा है तो कोई ना कोई Seraphim वो यहाँ पर उठाने के लिए आएगा या फिर जो सब लोग उमीद कर रहे है कि वो हो सकता हो Saturn का devil fruit चुला ले मैं चाहता हूँ वो Saturn का devil fruit चुला ले या फिर Saturn को maybe kidnap or nap कर ले और फिर माचो दे इन Mary Joys वालों की बट लेट सी लोग रन में Blackbeard के हाथ में इतना strong devil fruit बहुत जादे problem create कर सकता है तुम लोग क्या चाहते हो क्या Blackbeard Saturn को पेले या नहीं क्या तुम लोग इतने दुखी हो गए हो कि तुम चाहते हो Blackbeard उसका fruit चुरा ले ये सब चीज तुम लोग मुझे comment section में बताओ मसा आएगा इस बाग comments पढ़ने में सच में comment कर देना and I'll see you guys in the next video whatever channel को भी subscribe कर दो subscribers के number को उपर लेके जाओ बहुत समय से आने राता and until next video play on